Welcome back again to our modern agriculture YouTube channel. तो आज हम बात करेंगे मकोई के बारे में। मकोई एक ऐसा पौधा है जिसका हर एक भाग इस्तेमाल किया जाता है। यह बहुत ही फ़ायदेमंद होता है हमारे शरीर के लिए। मकोई को भगोलन, भटकोइया, काकमाची इत्यादि नामों से जानते हैं। मकोई में बिरासी दशमलव एक प्रतिशत पानी, पाँच दशमलव नौ प्रतिशत प्रोटीन, एक प्रतिशत फैट तथा दो दशमलव एक प्रतिशत मिनरल्स और आठ दशमलव नौ प्रतिशत कार्बोहाइड्रेट होता है। मकोय आमतौर पर दो तरह के देखे जाते हैं, एक जामुनी कलर का और दूसरा लाल कलर का। जो जामुनी कलर का मकोय होता है वह मीठा होता है, जबकि लाल कलर का मकोय आपको खट्टा मीठा स्वाद लगेगा। अब बात करते हैं हम इसके फ़ायदे के बारे में। मकोय किस तरह से हमारे लिए उपयोगी है, चलिए बात करते हैं। मकोय का सेवन हमारे इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है, किडनी से ग्रसित रोगों को पेशेंट को ठीक करता है, जैसे कि किडनी में स्वेलिंग, बार बार पेशाब लगना जिसे रेगुलर यूरिनेशन कहते हैं। यह स्किन डिजीज़ से ग्रसित पेशेंट्स को भी ठीक करता है, जैसे कि चेहरे पर काले धब्बे, खुजली इत्यादि रोगों का समाधान करता है। यह फीवर में भी बहुत काम आता है। फीवर में इसका जूस का सेवन ज़रूर करें तथा काम करने से जो शरीर में दर्द होता है उसमें यह बहुत ही लाभदायक होता है। माउथ अल्सर, जैसे कि मुंह में छाले पड़ जाना, ईयर पेन, कान का दर्द, asthma, stomach cramp, stomach cramp जिसे पेट में अकुरन बोलते हैं, उस चीज़ में बहुत ही फ़ायदे करता है। मकोई के लगातार सेवन करने से सेक्सुअल स्टेमिना बढ़ती है, सीमन फॉर्मेशन होता है जिसे वीर्य का निर्माण कहते हैं। यह चेहरे पर आए दाग धब्बे इत्यादि को ख़त्म करता है तथा छोटे मोटे घाव को भी जल्द से जल्द भर देता है। तो अब हम बात करेंगे इसके अधिक उपयोग से होने वाले हानिकारक दुष्प्रभाव को। तो जीरो से अट्ठारह साल के बच्चे इस मकोय का सेवन ना करें, जबकि मकोय का अधिक सेवन करना हमारे लिए बहुत ही घातक होता है तथा इससे जान भी जा सकती है। तो मकोय का अधिक सेवन कभी भी ना करें तथा डॉक्टरों के सलाह से या फिर आयुर्वेदिक दवाओं के डॉक्टरों से सलाह लें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और ये वीडियो आपके लिए कितनी इन्फॉर्मेटिव है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।